तो ये सिर्फ अध्यक्ष पर नहीं, पूरे आयोग पर सवाल है कि आयोग में कैसे कैसे लोग आ गए हैं जो इस तरह से लगातार ऐसे फैसले ले रहे हैं कि उसको लागू नहीं कर पा रहे और बदलना पड़ रहा है बार बार आयोग को अपने कदम पीछे हटाने पड़ रहे हैं। तो आयोग अगर कोई बदलाव लाना चाहता है परीक्षा पद्धति में या कोई नया कुछ कदम उठाना चाहता है तो छात्रों के संगठन से या जो भी सक्रिय लोग इसमें हैं, छात्र नेता, उनसे बातचीत करनी चाहिए। आम छात्रों तक ये मैसेज जाना चाहिए, पहले प्रस्ताव दिया जाना चाहिए कि हम ये चेंजेज करना चाह रहे हैं, और अगर सबकी सहमति हो जाती है या मेजॉरिटी की सहमति होती है तो उसको लागू करना चाहिए।
अब तो जो अभ्यर्थी हैं वो ये कह रहे हैं कि ऐसे चेयरमैन को तो इस्तीफा दे देना चाहिए जो एक महीने के अंदर अपने दो फैसले को बदल चुके हैं।
आप अपनी गरिमा खुद गिरा रहे हैं, छात्रों की नज़र में आपकी क्या प्रतिष्ठा रहेगी कि सरकार के पास वो जाते हैं और सरकार उनकी शिकायत सुनती है और फिर आपको निर्देश जारी किया जाता है और आप फिर उसके अनुसार से अपने कदम पीछे हटाते हैं। अधिक से अधिक युवाओं को रोजगार या नौकरी दिया जा सके, तो इसलिए सरकार लगातार फैसले ले रही है, लगातार कार्रवाई कर रही है और बिहार इस मामले में अभिशप्त है कि यहाँ कोई भी परीक्षा विवाद रहित नहीं होती है।
नीतीश कुमार के पीएम मटेरियल होने का कोई फैक्टर इसमें?
<laughs> ये तो हो सकता है कि वो चाहते हो कि एक अच्छी छवि बने, क्योंकि अभी ये माना जाता है कि युवा जो हैं वो सबसे ज़्यादा सपोर्टर मोदी के हैं, नरेंद्र मोदी के सपोर्टर हैं, प्रधानमंत्री के। तो इसलिए ये ये भी सोच सकते हैं, नीतीश कुमार जी भी सोच सकते हैं कि युवाओं को अपने साथ जोड़ा जाए।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। बीपीएससी 67वीं PT परीक्षा जब से पेपर लीक का मामला सामने आया उसके बाद से लगातार ये चर्चा में ही बना है। और आपको बता दें, जब bpsc के चेयरमैन बदले Atul Prasad तो उन्होंने कुछ नए प्रयोग करने की कोशिश की जिस पर सीएम नीतीश कुमार ने रोक लगाई, और उसके बावजूद Atul Prasad जो कि चेयरमैन हैं उन्होंने यूपीएससी मेंस के बीच में बीपीएससी 67वीं PT परीक्षा लेने के संबंध में सूचना जारी कर दी। और एक बार फिर जब सीएम नीतीश कुमार का हस्तक्षेप हुआ तो उसमें बदलाव हो गया है, यानी अब 21 सितंबर को परीक्षा नहीं ली जाएगी, उसकी जगह 30 सितंबर को परीक्षा होगी। लेकिन अब सवालों के घेरे में आयोग के चेयरमैन Atul Prasad हैं कि आखिरकार वो क्या सोचकर किससे बात करके फैसले ले रहे हैं कि बाद में उसे बदलना पड़ रहा है। देखिए, इस पर बात करेंगे, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी हैं। जो कुछ हो रहा है अब bpsc जैसी संस्थान, प्रतिष्ठित संस्थान में, और आयोग के चेयरमैन कैसे हैं कि उनके फैसले को बार-बार बदला जा रहा है, किस प्रकार किससे बात करके फैसले हो रहे हैं?
देखिए, आयोग एक कमेटी की तरह काम करता है, उसमें कई सदस्य होते हैं अध्यक्ष के अलावा, और वो सभी आपस में विमर्श करके कोई काम करते हैं, चाहे वो परीक्षा की तिथि तय करनी हो या उसमें कोई बदलाव लाना हो या और भी कोई काम करना हो। तो ये सिर्फ अध्यक्ष पर नहीं, पूरे आयोग पर सवाल है कि आयोग में कैसे कैसे लोग आ गए हैं जो इस तरह से लगातार ऐसे फैसले ले रहे हैं कि उसको लागू नहीं कर पा रहे और बदलना पड़ रहा है, बार बार आयोग को अपने कदम पीछे हटाने पड़ रहे हैं। इसका मतलब कि सुविचारित फैसला नहीं लिया जा रहा, सभी पक्षों की राय नहीं जानी जा रही है और अचानक अपनी राय थोप दी जा रही है। जैसा देश में कहीं नहीं हो रहा वैसा यहाँ करने की कोशिश हो रही है। बेशक अच्छे काम जरूर होने चाहिए और अगर कहीं कोई गड़बड़ी है, कोई कमजोरी है, कोई चूक है तो उसको सुधारा भी जाना चाहिए, मगर उसके लिए सभी संबंधित पक्षों से राय मशविरा करना बहुत ज़रूरी है ताकि सबको समझ में आए कि आप क्या करना चाहते हैं और इसका क्या फ़ायदा होगा। bpsc का काम है नौकरी देने के लिए परीक्षाएं आयोजित करना, जो प्रशासनिक सेवा है, बिहार प्रशासनिक सेवा और दूसरे भी तरह की नौकरियां, उनको परीक्षा आयोजित करती है आयोग और उसका रिजल्ट प्रकाशित करती है। तो इसमें मुख्य रूप से छात्र जुड़े हुए होते हैं, उनका भविष्य आयोग के पास रहता है। तो आयोग अगर कोई बदलाव लाना चाहता है परीक्षा पद्धति में या कोई नया कुछ कदम उठाना चाहता है तो छात्रों के संगठन से या जो भी सक्रिय लोग इसमें हैं, छात्र नेता, उनसे बातचीत करनी चाहिए। आम छात्रों तक ये मैसेज जाना चाहिए, पहले प्रस्ताव दिया जाना चाहिए कि हम ये चेंजेज करना चाह रहे हैं, और अगर सबकी सहमति हो जाती है या मेजॉरिटी की सहमति होती है तो उसको लागू करना चाहिए, तो कोई उसमें बाधा नहीं आएगी, कोई हंगामा नहीं होगा और शांतिपूर्ण तरीके से आप बदलाव लाएंगे भी।
लेकिन देखिए सर, क्या कुछ हुआ अभी bpsc में, विवाद खत्म नहीं हो रहे हैं। पहले काला धब्बा पेपर लीक का लग गया प्रतिष्ठित संस्थान पर, चेयरमैन बदले, डिसीजन ले रहे हैं, लेकिन उसका कोई असर नहीं है क्योंकि मनमाना डिसीजन बता रहे हैं। और अब तो जो अभ्यर्थी हैं वो ये कह रहे हैं कि ऐसे चेयरमैन को तो इस्तीफा दे देना चाहिए जो एक महीने के अंदर अपने दो फैसले को बदल चुके हैं।
देखिए, अभ्यर्थी तो नाराज़ हैं तो वो कहेंगे ही, मगर इस्तीफ़ा देने का कोई इसका कोई वजह अभी नहीं है। मुझे तो ऐसा समझ में नहीं आता कि इस्तीफ़ा देना चाहिए, मगर ये ज़रूर है कि आयोग के अध्यक्ष को और पूरे आयोग को एक बार पुनर्विचार ज़रूर करना चाहिए कि वो क्यों ऐसे फैसले ले रहे हैं।
जो छात्रों के हित में नहीं है, छात्र जिसका विरोध कर रहे हैं, परीक्षार्थी तैयार नहीं है उनकी शर्तों को मानने के लिए, तो आखिर ऐसे फैसले आप क्यों ले ही रहे हैं कि उसका विरोध हो और फिर अंततोगत्वा सरकार को उसमें हस्तक्षेप करना पड़ता है। यानी आप अपनी स्वायत्तता खुद खो रहे हैं, आप अपनी गरिमा खुद गिरा रहे हैं। छात्रों की नज़र में आपकी क्या प्रतिष्ठा रहेगी कि सरकार के पास वो जाते हैं और सरकार उनकी शिकायत सुनती है और फिर आपको निर्देश जारी किया जाता है और आप फिर उसके अनुसार से अपने कदम पीछे हटाते हैं और निर्णय बदलते हैं। तो ये आयोग की स्वायत्तता पर भी खतरा है इससे, और आयोग की गरिमा और प्रतिष्ठा भी इससे धूमिल होती है। इसलिए आयोग के अध्यक्ष पर, आयोग के सदस्यों पर बहुत बड़ी जिम्मेवारी है। छात्रों का भविष्य टिका हुआ है, तो उन्हें ऐसा कोई कदम नहीं उठाना चाहिए जिससे छात्रों को नागवार गुजरे, उन्हें असुविधा हो और फिर राज्य की व्यवस्था बिगड़े।
हाल के समय में देखें तो बिहार में खासकर अब अभ्यर्थी जो है अपनी मांगों को लेकर सड़कों पर दिखाई देने लगे हैं। पहले ऐसा नहीं देखा जाता था कि नीतीश कुमार के पास अभ्यर्थी गए, उनकी बातों को मान लिया गया हो, लेकिन अब जब से महागठबंधन की सरकार बनी है त्वरित त्वरित ऐसे एक्शन हुए हैं जिसमें ये देखने को मिल रहा है कि अभ्यर्थी सरकार के पास गए और उनकी मांगों को माना गया। क्या सीएम नीतीश कुमार जब से पीएम मटेरियल बने हैं ये उसका सबसे बड़ा कारण है या तेजस्वी बड़े फैक्टर हैं इसमें?
देखिए, अभी जो नया गठबंधन बना और नीतीश कुमार फिर से राजद के साथ गए और नई सरकार बनी, तो इस सरकार ने घोषणा की है कि 20 लाख लोगों को नौकरी और रोजगार दिया जाएगा, यानी सरकारी नौकरी भी मिलेगी और रोजगार के दूसरे संसाधन भी मुहैया कराए जाएंगे। तेजस्वी पहले से 10 लाख युवाओं को नौकरी देने की, सरकारी नौकरी देने की घोषणा करते रहे हैं, उनका वो प्रमुख एजेंडा रहा है और वो लगातार इस पर जोर भी देते रहे हैं, मगर मुख्यमंत्री ने उसको 10 लाख को बढ़ा करके 20 लाख कर दिया है। तो इसलिए सरकार कुछ करते हुए दिखना चाहती है और चाहती है कि अब चूंकि सरकार के पास समय भी कम है तो वो छात्रों को अपने साथ जोड़ सके, जो बेरोजगारी की समस्या है प्रदेश में उसका कोई एक समाधान निकाल सके और अधिक से अधिक युवाओं को रोजगार या नौकरी दिया जा सके। तो इसलिए सरकार लगातार फैसले ले रही है, लगातार कार्रवाई कर रही है और बिहार इस मामले में अभिशप्त है कि यहाँ कोई भी परीक्षा विवाद रहित नहीं होती है, चाहे वो मैट्रिक की परीक्षा हो या चाहे वो रोजगार और नौकरी के लिए लिया जाने वाला परीक्षा हो। तो सब परीक्षाओं में कोई ना कोई गड़बड़ी हो जाती है, कोई फुल प्रूफ व्यवस्था आज तक नहीं हुई। मगर इसीलिए सरकार भी सचेत हुई है कि कोई विवाद में लटक ना जाए मामला, कोर्ट में ना चला जाए, फिर सालों साल उसको निपटाना मुश्किल होगा। तो इसलिए तुरंत अगर फैसला गलत होता है या छात्र उस पर विरोध जताते हैं तो सरकार उनकी सुनवाई कर रही है और तदनुसार उसमें परिवर्तन भी ला रही है, उसमें बदलाव भी किए जा रहे हैं। ये अच्छा संकेत है और सरकार को गतिशील होना ही चाहिए, क्योंकि आखिर सरकार जो है सो रोजगार नहीं देगी तो छात्र फिर हंगामा करेंगे और चुनाव का समय है, तो इसलिए जन आकांक्षाओं पर खरा उतरना कि ये कवायद भी है।
नीतीश कुमार के पीएम मटेरियल होने का कोई फैक्टर इसमें?
<laughs> ये तो हो सकता है कि वो चाहते हो कि एक अच्छी छवि बने, क्योंकि अभी ये माना जाता है कि युवा जो हैं वो सबसे ज़्यादा सपोर्टर मोदी के हैं, नरेंद्र मोदी के सपोर्टर हैं, प्रधानमंत्री के।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए ये ये भी सोच सकते हैं, नीतीश कुमार जी भी सोच सकते हैं कि युवाओं को अपने साथ जोड़ा जाए, तो इसलिए युवाओं के हित में जल्दी जल्दी फैसले लें और उनको खुश किया जाए। तो ये हो सकता है, राजनीति में ऐसा चलता है।
एक आखिरी सवाल आपसे रहेगा कि अभ्यर्थियों की एक डिमांड रही है BPSC से जुड़ी हुई, एक तो कैलेंडर की डिमांड हमेशा रहती है कि आप एग्जाम कैलेंडर जारी कर दीजिए, दूसरा ये कि जब भी परीक्षा का डेट दीजिए कम से कम एक महीना 35 दिन 40 दिन पहले इंफॉर्मेशन दे दे, क्योंकि जो दूर दराज के अभ्यर्थी हैं, जो कहीं और रह रहे हैं, बहुत ऐसे हैं जो सरकारी नौकरी करते हैं, आर्मी में रहते हैं, बॉर्डर पर रहते हैं, वो भी BPSC की परीक्षा देते हैं। तो क्या ये उचित मांग उनकी नहीं है जिस पर आयोग को एक बार विचार करने की जरूरत है?
बिल्कुल उचित मांग है। इसके लिए छात्रों को कहना पड़े, मांग करनी पड़े, यही दुर्भाग्यपूर्ण है। ये तो स्वतः सोचने का, स्वतः विचार करने का विषय है कि आयोग इतना परीक्षा आयोजित कर रहा है और ये छोटी सी बात उसके ध्यान में नहीं रहती है। इससे ये पता चलता है कि उसके सोचने की शक्ति कितनी है और कितनी काबिलियत है आयोग में, ये उस पर सवाल खड़े करता है।
क्या आयोग के जो चेयरमैन बनाए जा रहे हैं आईएएस अधिकारी, क्या अब सरकार को उनसे हटकर नहीं सोचने की जरूरत है?
देखिए, आईएएस हो या गैर आईएएस हो, सवाल ये है कि ऐसे लोगों को वहाँ बिठाना चाहिए जो छात्रों के हित में सोच सकें, नौजवानों के हित में सोच सकें और कैसे समय पर परीक्षाएँ लें, समय पर रिजल्ट दें और समय पर नियुक्ति हो सके। इसके लिए जो भी सक्षम हों, जो भी विचारवान और सजग लोग हों, वैसे लोगों को वहाँ बैठाना चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो BPSC 67वीं PT परीक्षा को लेकर एक बार फिर से बड़ा बदलाव परीक्षा की तारीख में। पहले आयोग के तरफ से यह सूचना दी गई थी कि 20 और 22 सितंबर को दो पालियों में परीक्षा आयोजित कराई जाएगी, परसेंटाइल के आधार पर रिजल्ट जारी किए जाएंगे। लेकिन राजधानी पटना में जब छात्रों का प्रदर्शन हुआ, उसके बाद सीएम नीतीश कुमार के हस्तक्षेप के वजह से परीक्षा जो है वो एक तारीख में आयोजित कराने की बात सामने आई, रिजल्ट परसेंटेज के आधार पर जारी करने की बात सामने आई। लेकिन एक और विवाद उसमें यह घुस गया कि जो तारीख दी गई परीक्षा की वो यूपीएससी मेंस के बीच में पड़ गई और ऐसे में बहुत अभ्यर्थी हैं जो BPSC भी देते हैं, यूपीएससी भी देते हैं, और बिहार की सरकार तो यूपीएससी पास करने वाले अभ्यर्थियों को काफी ज्यादा प्रोत्साहन राशि भी देती है। ऐसे में जब सीएम नीतीश कुमार से अभ्यर्थियों ने मुलाकात किया, वजह बताई कि क्या कुछ उन्हें दिक्कतें हो रही हैं, तो सीएम नीतीश कुमार ने आश्वासन पिछले दिन दिया था और आज एक बार फिर आयोग के फैसले को बदल दिया गया है। यानी आयोग ने सीएम नीतीश कुमार के हस्तक्षेप के बाद अपने ही फैसले को बदला और 21 सितंबर की जगह अब 30 सितंबर को BPSC 67वीं PT परीक्षा आयोजित कराई जाएगी। अभ्यर्थी सवाल खड़े कर रहे हैं, आयोग पर भी, चेयरमैन पर भी आरोप बहुत ही गंभीर लग रहे हैं। अब देखना है कि आयोग अपनी प्रतिष्ठा को कैसे बचाता है। आप बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।